संसार में जो निर्मात्री शक्ति है वो माँ है। तो आदि शक्ति प्रकट होकर कहती है, तुम नहीं जानते तुम किस स्रोत से आए हो, तुम्हारी शक्ति मैं ही हूँ, और ये ध्यान रख लेना कि तुम दोनों को तो अपना नाम भी नहीं पता। उन्होंने कहा कि तुम मधु हो, तुम कैटभ हो। उन्होंने कहा कि हमारी शक्ति क्या, हमें कोई आशीर्वाद दीजिए। जगदम्बा से उन्होंने जो है आशीष मांगा और कहते हैं कि इनको उस समय तपस्या करने से एक वरदान मिला था, और वो वरदान था क्योंकि बहुत समय तक तपस्या की और तपस्या करने के बाद वरदान मिल गया कि तुम्हें तुम्हारी इच्छा से ही तुम्हारी मृत्यु हो सकती है, तुम्हें कोई मार नहीं सकता। katha बहुत अलग-अलग ढंग से सुनाई जाती है और बड़े रस लेके सुनाई जाती है, पर मैं आपको उस katha का सिर्फ सार बताना चाह रहा हूँ, क्योंकि कृष्ण भगवान के इस सूत्र के साथ, इस श्लोक के साथ इसका मेल बैठता है। राग और द्वेष के साथ ही मधु और कैटभ का संबंध बैठता है। और कथाएं जहाँ भी पुराणों में हैं, वहाँ लंबी चौड़ी बात कह करके फिर जो संदेश दिए गए वो बहुत ही मार्मिक संदेश हैं। विष्णु भगवान से मधु कैटभ का युद्ध हुआ, लेकिन वो मर नहीं रहे हैं। और उस समय विष्णु भगवान भी ये देखते हैं कि इनके पास कोई ना कोई शक्ति ऐसी जरूर है, कोई वरदान प्राप्त है इनको कि ये मर नहीं रहे हैं। तो इसका मतलब है जहाँ से वरदान मिला है वहीं से मुझे भी शक्ति प्राप्त करनी चाहिए। तो वो उनसे कहते हैं कि तुम दो मिलकर मेरे से लड़ रहे हो, तो तुम तो बारी-बारी लड़ने के लिए आ जाते हो, मुझे तो विश्राम मिलता नहीं। तो ऐसा करते हैं ना, ज़्यादा आनंद आएगा, थोड़ा विश्राम मैं भी कर लूँ, उसके बाद में फिर लड़ते हैं। तो ये दैत्य दोनों के दोनों कहते हैं हाँ ठीक है, विश्राम करके आओ। विष्णु भगवान विश्राम अवस्था में, कहना चाहिए ना, मिलते हैं ब्रेक के बाद, लड़ाई फिर करते हैं इस विराम के बाद, अल्प विराम के बाद। तो उसके बीच में उन्होंने ध्यान करना शुरू कर दिया और जगदम्बा से, क्योंकि देवी भागवत में तो आदि शक्ति की महिमा का वर्णन है, तो कहते हैं वहाँ से उन्होंने वह आशीष मांग लिया, वो शक्ति मांग ली कि जिसके आधार पर इनका विनाश हो सकता है। और उसी के बाद उन्होंने आकर इन दोनों से कहा कि तुम लोग जो लड़ाई लड़ते हो तो बहुत आनंद वाली लड़ाई लड़ रहे हो, पर मैं तुम्हारे पराक्रम से बहुत प्रभावित हो गया हूँ।
पराक्रम तुम्हारा इतना अद्भुत है कि जिसका सामना करना आसान काम नहीं है। सुनते ही वो इतने फैल गए, उन्हें लगा कि हम तो सच में महान हैं। विष्णु भगवान ने उनसे कहा कि देखो, तुम्हारी प्रशंसा जितनी मैं कर रहा हूं ये कम है, तुम तो इससे भी महान हो। मैं खुश हूं तुमसे और मैं तुम्हें वरदान देना चाहता हूं। इतना सुनना ही था, दोनों के दोनों बोले तुम हमें दोगे, तुम में तो ऐसी कोई शक्ति नहीं है। और इतनी देर में कहते हैं कि वहां पर महामाया ने अपना स्वरूप प्रकट किया, एक मोहिनी का सुंदर रूप प्रकट किया, जिसे देखते मधु कैटभ के मन में आया कि इनसे हम लोग जो है विवाह कर लेंगे और हमारे जीवन का ये भी एक सुख हो जाएगा। और जैसे विष्णु भगवान ने ये बोला कि मैं तुम्हें वरदान देना चाहता हूँ, अब ये दोनों सोचते हैं वरदान लेने से तो ये मोहिनी जो आई है सामने, सुंदर रूप धारण, सुंदरी जो सामने दिखाई दे रही है, इनको लगेगा कि ये अगर मांगते हैं, ये कुछ मांग रहे हैं, तो फिर उसके सामने तो हमारा प्रभाव कमज़ोर हो जाएगा। वो दोनों जोश में आकर के कहते हैं कि नहीं, तुम हमें वरदान क्या दोगे, तुम तो हमसे हार रहे हो, हम तुम्हें वरदान दे सकते हैं, हम तुम्हें ऐसा वरदान दे सकते हैं जो तुम मांगोगे। विष्णु भगवान तो समझ ही रहे थे, क्योंकि उन्होंने जो ध्यान करके शक्ति मांगी थी वो सुबुद्धि वाली या कहना चाहिए युक्ति वाली शक्ति मांगी थी। ये बात ध्यान रख लीजिए कि आपके जीवन में कितनी भी तरह की लड़ाइयाँ क्यों ना हो, केवल आप अपनी शक्ति और साधनों से ही नहीं लड़ सकते, आपको बुद्धि का प्रयोग करना ही पड़ेगा। युक्ति चाहिए, युक्ति से ही मुक्ति संभव होती है। और वही कार्य विष्णु भगवान ने किया। उन्होंने ये कार्य किया कि उनसे कहा कि ठीक है, तुम मुझे वरदान देना चाहते तो दो। बोले मांगिए क्या चाहते हैं? तो इन्होंने कहा मैं तुम्हारी मृत्यु का वरदान मांगना चाहता हूं। दोनों चिल्लाए, बोले हमें तो कोई जमीन पर नहीं मार सकता, जहां जल होगा वहां पर हमें नहीं मार सकता कोई, और तुम तो जल में रहते हो। इन्होंने कहा कि आप वचन दो कि तुम्हारी मृत्यु हो सकती है, क्योंकि वो तो इच्छा मृत्यु का वरदान लिए बैठे थे कि जब हमारी इच्छा होगी तभी हम मरेंगे। अब फिर से इस बात को ध्यान में ले आइए, राग द्वेषी मधु कैटभ हैं, ये भी ध्यान में ले आइए कि राग द्वेष दैत्य जब जागृत होते हैं वो कर्णमैल से उत्पन्न होते हैं। मतलब आपकी जो इंद्रियां हैं उनके अंदर से ही राग द्वेष उत्पन्न होते हैं, और जब ये उत्पन्न हो जाते हैं और बढ़ते जाते हैं, राक्षस बन जाते हैं। आपको एडिक्शन देते हैं, एडिक्शन देते हैं किसी भी चीज़ की। आदमी अपनी भाषा से, अपने रूप से, अपने रंग से, अपने कुल से, अपने परिवार से, अपने स्थान से, कहीं ना कहीं जहाँ जहाँ से भी वो बहुत ज़्यादा लगाव पैदा करके बैठ जाता है और उसका नशेड़ी बन जाता है, छोड़ना नहीं चाहता, चिपकना चाहता है। ये एक स्थिति है, इसे राग कहते हैं। और इससे कोई छुड़ाने लग जाए तो इसी से उत्पन्न होता है द्वेष, इसको कहा गया कैटभ। और प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में कुछ न कुछ निर्माण करने की शक्ति भगवान ने दे रखी है कि वह अपना विस्तार कर सकता है। ब्रह्मा जी के हैं चार मुंह, तो उसका मतलब होता है चौमुखी उन्नति करने की शक्ति सबके अंदर है। लेकिन राग द्वेष उत्पन्न हो गया तो सबसे पहले आपके अंदर की निर्माण करने वाली शक्ति, जिसको ब्रह्मा की शक्ति कहते हैं, उसी का भक्षण करने के लिए वो तैयार हो जाता है। अब यहाँ एक बात और ध्यान रख लीजिए कि इसकी लड़ाई किससे होती है? विष्णु भगवान से। विष्णु भगवान ही आपके अंदर वह शक्ति है जिस शक्ति को आप अपनी चेतना शक्ति कहते हैं। इसी के ऊपर सबसे ज़्यादा प्रभाव आता है राग और द्वेष का। तो आप उलझ के रह जाते हैं, बंध जाते हैं, और फिर आप सोचते हैं कि ये मधु कैटभ मरेंगे कैसे? तो फिर आपको इस लड़ाई में ही लगे रहें कि क्या इकट्ठा करूं और क्या चीज़ से मैं विरोध करके अपना बचाव करूं। यहाँ फिर से ध्यान रख लीजिए कि इस लड़ाई में हमारा ध्यान इस बात का रहता है कि एक बार मेरी इच्छाएं पूरी हो जाएं फिर तो मैं शांत हो जाऊंगा, फिर तो मैं तृप्त हो जाऊंगा। भोग भोग करके कोई भी व्यक्ति तृप्त नहीं हो सकता। इंद्रियां शिथिल हो जाएंगी, शरीर कमजोर पड़ जाएगा, लेकिन मन के अंदर भूख और प्यास बनी रहती है। पेट्रोल डालकर किसी आग को नहीं बुझाया जा सकता, ईंधन डालकर अग्नि को शांत नहीं किया जा सकता। तो इस बात में लोग अपनी जिंदगी लगा देते हैं। इसी तरह से बैर से बैर को नष्ट नहीं किया जा सकता, क्रोध से क्रोध को नहीं ठीक किया जा सकता। लोग जो है ज़्यादातर अपनी ज़िंदगी में गुस्सा कर करके गुस्से को ख़त्म करना चाहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता। तो फिर क्या करना पड़ता है? विराम करके थोड़ी देर के लिए इस लड़ाई को छोड़कर आपको शांत होना पड़ेगा, ध्यान में बैठना पड़ेगा और आदि शक्ति से, स्रोत से संबंध जोड़ना पड़ेगा। उसी से फिर वो आशीर्वाद मांगना पड़ता है जिससे विवेक जागता है, जिससे समझदारी जागती है, युक्तियां जागती हैं कि जैसे बंधे थे वैसे ही बाहर निकलने की शक्ति भी प्राप्त हो। और उसी के बाद में फिर राग द्वेष को, इस मधु कैटभ को मोहित करने वाली जो शक्ति है, उस शक्ति का साथ लेना पड़ता है। ये बात ध्यान रख लीजिए कि जिस चीज़ पर अभी तक हमारा राग लगा हुआ था, थोड़ा सा बदल देना चाहिए, बदल देना चाहिए उसको इस तरह। जैसे कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति भक्ति करते करते जब मन नहीं लगता तब उसे एक दूसरा काम करना चाहिए। वो है किसी तीर्थ में मानसिक रूप से यात्रा करके वहाँ दर्शन करके आए, और वहाँ दर्शन करने की अवस्था में आप वैसे जाके बैठें जैसे देवता वहाँ पर स्तुति कर रहे हैं, आप उस पूजा में शामिल हैं और आपका ध्यान लगा हुआ और आपको आशीर्वाद मिल रहा है। तो आप जब उस तरह की कोई भी क्रिया करने लग जाते हैं तो ये बात ध्यान रख लीजिए, उसी से आपका मन भी ठहर ठहरने लग जाता है, स्थिर होने लग जाता है। तो ये कुल मिलाकर के वो चीज़ बताई गई है कि यदि आप अपने राग द्वेष की स्थिति बदल दें, उनका रूप बदल दें, मतलब जैसे क्रोध आता है आदमी को, तो क्रोध अपनी कमजोरियों पर कीजिए और राग जो है भगवान की प्राप्ति के लिए कीजिए। आकर्षण अगर मन में आता है तो भक्ति का कीजिए, साधना का कीजिए, जिससे लगाव होना चाहिए उधर की तरफ लगाव लेकर के जाइए। और जब ये लगाव हो जाता है तो फिर आप देखते हैं ना, जैसे मीरा का लगाव अपने कृष्ण से हो गया, तो उस समय संतों की वाणी वो सुनती हैं। संतों की वाणी सुनती हैं तो उसमें कहा जाता है कि भवसागर एक ऐसा है जिसमें हर कोई फंसता है और बाहर नहीं निकलता। तो भवसागर में फंसता है तो बाहर नहीं निकलता, क्योंकि राग और द्वेष दोनों के दोनों लहरें आदमी को डुबो देती हैं। लेकिन मीरा जो कह रही है, उनका bhajan आपने सुना होगा, भवसागर सब सूख गयो है, फिकर नहीं मोहे तरनन की, मोहे लागी लगन गुरु चरणन की या प्रभु चरणन की। अब गुरु चरण की लगन लगी है तो अब भवसागर सब सूख गयो, मतलब अब मेरे लिए कोई डुबोने वाली चीज नहीं रही है।
मोहे लागी लगन हरि चरणन की, गुरु चरणन की, तो अब मुझे फिक्र नहीं अब तरनन की। अब तैरने की फिक्र नहीं है, भवसागर सूख गया, पानी नहीं रहा जो डुबो सकता है। मतलब जिसके जीवन में भक्ति जाग गई, जिसका ध्यान अपने प्रभु में लग गया, जिसका राग प्रेम बनकर परमात्मा की तरफ बहने लग गया, तो वो राक्षस देवता वाला रूप धारण कर सकता है। वो बैर जो है आपको संसार से वैराग्य पैदा करके ईश्वर के चरणों में जोड़ देगा। इसलिए इन शक्तियों का वह उपयोग कीजिए कि यह मारक ताकत आपके लिए तारक ताकत बन जाए। तो इसको समझाने के लिए ये कहा गया है, उस कथा को कहा गया है कि जगदम्बा की आराधना से आपको ये आशीष मिलता है। और कहते हैं कि उस समय विष्णु भगवान को वरदान इन राग द्वेष ने दे दिया, और विष्णु भगवान ने इनको ऊपर ले जा करके अपनी जंगा पर रख करके इनको मृत्यु दी। अब फिर से समझ लीजिए कि राग और द्वेष वरदान देने वाला बन जाते हैं, मधु कैटभ भी वरदान देने वाले बन जाएं, मारने वाला तारने वाला बनता कैसे? ये बड़ी अद्भुत कथा है। इसको अगर वैसे गा के लंबा करके सुनाया जाए तो, क्योंकि फिर तीन घंटे लगते हैं, तो उसको सुनने में आपको लगेगा कि सच में कमाल की कथा है। लेकिन मैं उसका सार बता रहा हूं आपको कि राक्षस जो मारने वाला है वो वरदान देने वाला बनता कैसे है? युक्ति से। वो युक्ति कौन सी है? युक्ति यही है, जो चीज आज तक आपको बांधने में लगी हुई थी, मारने में लगी हुई थी, उसका मुख मोड़ दीजिए। जो अभी तक हमसे हमको ही छीन रहा था उसको वरदान देने वाला बना दो। आपका राग आपके कल्याण के लिए लग जाए, आपके जो मोह ममता है वो कहाँ हो जाए, जिनका ध्यान हर पल अपने भगवान की तरफ, गुरु के द्वार की तरफ, मंदिर के आसन की तरफ, इतने समय मुझे उठना है, इतने समय मैंने बैठना है, उस तरफ आपका आकर्षण लग जाए। जैसे ही ये आकर्षण आपके जीवन में आएगा तो इसी को भगवान श्री कृष्ण कहते हैं प्रसादम अधिगच्छति, तब आपके जीवन में प्रसाद गुण आता है। इसलिए मैंने आपसे कहा था कि सोच बदलिए, और सोच बदल कर ये जानिए कि आप भीड़ नहीं हो, भीड़ का हिस्सा नहीं हो, आप भीड़ से अलग हो, आप खास हो। इस खास को खास बने रहने के लिए अपनी दुर्बलता को अपनी शक्ति में बदलना होगा। आप खास हैं, इसलिए जीवन मनुष्य का मिला। मनुष्य के इस जीवन को एक महान अवसर मानिए और इसको पहचान करके अवसर का लाभ उठाइए।
और इसे आप इस तरह से लाभ उठाइए कि आपका राग द्वेष मधु कैटभ ही वरदान देने वाले बन जाए। आपकी सृजन करने वाली जो ब्रह्मा वाली शक्ति है वो काम करने लग जाए। आपकी जो आत्मा है, आपके अंदर का जो विष्णु है, चेतन शक्ति है, वह आपके लिए काम करने लग जाए। नहीं तो राग द्वेष में वही तो बंदी रह जाती है। इसलिए कहते हैं जीवन एक विद्यालय है। यहाँ सबको जीवन भर कुछ न कुछ सीखना पड़ता है। जो सीखता रहता है वो आगे बढ़ता रहता है, और जो सीखने को तैयार नहीं है, अहंकार में आ जाए कि मैंने तो सीखना नहीं है, तो वो कभी भी आगे नहीं बढ़ पाता, इसलिए जीवन में पीछे रह जाएगा। फिर ये भी एक बात ध्यान रख लीजिए, अच्छे संकल्प, शुभ संकल्प शुभ जीवन के लिए आवश्यक है। आपको ये याद रहना चाहिए कि मुझे यहाँ पहुँचना है, ये प्राप्त करना है, यहाँ तक कि मेरी यात्रा पूरी होनी चाहिए। अगर आप इसको ध्यान में रखकर चलते हैं, अपनी शक्ति का उपयोग कर पाएंगे। ये भी याद रख लीजिए कि शक्ति उपासना जरूरी है। जैसे यहाँ शक्ति उपासना की बात सबसे अधिक कही गई, क्योंकि शक्ति ही जीवन है। जिनके पास शक्ति है, चाहे मन की शक्ति, तन की शक्ति, धन की शक्ति, संगठन की शक्ति, विचार की शक्ति, प्रेम की शक्ति, शांति की शक्ति, आत्मा की शक्ति, कृपा की शक्ति, गुरु की भक्ति की शक्ति, देव कृपा की शक्ति, जितनी भी तरह की शक्तियां हैं, अगर आपने इनको जागृत कर लिया तो आप निश्चित ही भाग्यशाली हैं। इसलिए शक्ति ही जीवन है। शक्ति प्राप्त करने की चेष्टा करनी चाहिए। जब भगवान भी शक्ति पाने के लिए प्रयास कर रहे हैं और समय निकालते हैं, तो ये संदेश दिया गया है कि विष्णु भगवान भी शक्ति पाने के लिए समय निकालते हैं। किससे? संघर्ष की दुनिया से समय निकाल करके बैठ गए, आपाधापी की दुनिया से, उस लड़ाई से बाहर निकल करके शक्ति पाने के लिए अपने आप को शांत करके बैठ गए। इसलिए नौ दिनों तक लगातार शांत होकर शक्ति उपासना के लिए कार्य किया जाना चाहिए। तो थोड़े से समय में एक लंबी katha को, जिसके लिए लोग तीन दिन लगाते हैं, मैंने आपको थोड़े समय में कहा। हालांकि जल्दी जल्दी कहने में कई बार क्या होता है कि हम उसको ठीक से पकड़ नहीं पाते। फिर भी ये समझ लीजिए, ये मधु कैटभ है, फिर शुंभ निशुंभ भी हैं, महिषासुर भी है। वो सब गाथाएं आपको समझाने के लिए हैं, क्योंकि अहंकार एक महिषासुर बन के सामने आता है। बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको हम लोग पुराणों की katha में अगर देखेंगे तो उसका इत्र भी ले सकेंगे। मैंने कोशिश की है कि आपको वो सुगंध मिल सके। इसलिए भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, राग द्वेष से वियुक्त हो जाओ और तब आप अपने इंद्रियों का उपयोग, जीवन का उपयोग करते हुए चलो, तब तुम संसार में फंसोगे नहीं, बल्कि अपने आप को अपने वश में रखते हुए अपने आनंद को प्राप्त कर लोगे। तो ये एक महान संदेश है। भगवान करे कि हम इस संदेश के साथ अपने जीवन को धन्य कर सकें। सभी भक्तों के लिए बहुत बहुत आशीर्वाद, बहुत बहुत शुभकामनाएं और सभी को आमंत्रित कर रहा हूं मैं ऋषिकेश हिमालय गंगा तट पर बैठ कर के हम लोग प्रत्येक वर्ष की तरह इस बार फिर साधना में, ध्यान साधना में शामिल होंगे। यह कार्यक्रम रहेगा 17 नवंबर से 20 नवंबर 2022। तो आप परमार्थ निकेतन में गंगा तट पर और हिमालय के उस आंगन में जहां श्रद्धा भाव से प्रत्येक वर्ष हम लोग साधना करते हैं, इस बार की साधना बहुत ही बहुत अद्भुत होने वाली है। उसके संबंध में अलग से आपको जानकारी देंगे क्या-क्या लाभ आपने उसमें प्राप्त करना है। बस अब से तो इस समय यही निवेदन करूंगा कि आप लोग तैयारी कर लीजिए और जो लोग हिमाचल में नहीं जा पाए थे, मनाली नहीं जा पाए थे, तो उन सब के लिए अवसर है कि वो ऋषिकेश अवश्य पहुँचे। और इस बार इस बात का भी ध्यान में रखा गया है कि पहले जैसे जो है वो एक समय होता था कि जब बहुत भीड़ भाड़ हो जाती थी गंगा तट पर, इस बार ऐसी तिथियां रखी गई हैं कि जिससे आपको पूरा अवसर मिल सके और शांति में आप जो है वहाँ साधना भी कर सकें, गंगा स्नान भी हो सके और वहाँ की aarti में भी भाग ले सकें। तो आप सभी के लिए बहुत बहुत आशीर्वाद, मंगल कामनाएं और आमंत्रण भी।